जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को भाई दूज का पर्व मनाया जाता है। ये पर्व भाई बहन के लिए विशेष महत्व रखता है। इस दिन बहनें अपने भाइयों को टीका लगाती हैं, लेकिन इस बार भाई दूज की तारीख को लेकर काफ़ी कन्फ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। कुछ लोगों का मानना है कि इस साल भाई दूज का पर्व 14 नवंबर को मनाया जाएगा, वहीं कुछ लोग 15 नवंबर को मनाने की सलाह दे रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको भाई दूज किस दिन मनाना है इसकी सही तारीख बताऊंगी कि भाई दूज का पर्व 14 नवंबर को मनाया जाएगा या फिर 15 नवंबर को। साथ ही आपको टीका करने का शुभ समय भी बताऊंगी कि किस Shubh muhurat में आपको अपने भाइयों को टीका लगाना है। पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, भाई दूज का पर्व भाई बहन के रिश्ते का प्रतीक माना जाता है। इस दिन बहनें अपने भाइयों को टीका करती हैं। भाई दूज का पर्व दीपावली के दूसरे दिन आता है, लेकिन इस बार अमावस्या तिथि दो दिन पड़ने के कारण एक तिथि की बढ़त हो रही है, जिस वजह से त्योहारों को लेकर लोगों में कंफ्यूजन बना हुआ है। दोस्तों, इस साल द्वितीया तिथि की शुरुआत 14 नवंबर 2023 की दोपहर को दो बजकर छत्तीस मिनट पर हो रही है और द्वितीया तिथि की समाप्ति 15 नवंबर 2023 की दोपहर को एक बजकर सैंतालीस मिनट पर होगी। तो ऐसे में लोग कंफ्यूज हैं कि भाई दूज का पर्व 14 नवंबर को मनाएं या फिर 13 नवंबर को। तो मैं आपको बता दूं कि इस साल भाई दूज का पर्व उदया तिथि की मान्यता के अनुसार 15 नवंबर 2023 दिन बुधवार को मनाना सर्वश्रेष्ठ रहेगा। वैसे इस साल द्वितीया तिथि दो दिन पड़ने के कारण भाई दूज का पर्व दो दिन मनाया जा रहा है। इस बार भाई दूज का पर्व 14 नवंबर को और 15 नवंबर को दोनों दिन ही मनाया जा सकता है। लेकिन ध्यान रखें कि टीका करने का Shubh muhurat देखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि 14 नवंबर को दोपहर के बाद द्वितीया तिथि लग रही है और 15 नवंबर को भी दोपहर तक समाप्त हो रही है। इसलिए जो टीका लगाने का Shubh muhurat है उसका विशेष ध्यान रखें। साथ ही जो राहु काल का समय है उसमें भी आपको गलती से भी अपने भाइयों को टीका नहीं लगाना है। तो दोनों दिन राहु काल का समय क्या रहेगा इसकी भी जानकारी दूंगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि जो लोग 14 नवंबर 2023 दिन मंगलवार को भाई दूज का पर्व मनाना चाहते हैं तो उनके लिए टीका लगाने का Shubh muhurat क्या है। दोस्तों, 14 नवंबर को टीका लगाने का Shubh muhurat दोपहर एक बजकर दस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा।
और इस दिन राहु काल का समय दोपहर दो बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर सात मिनट तक रहेगा। चलिए अब जानते हैं कि जो लोग भाई दूज का पर्व 15 नवंबर 2023 दिन बुधवार को मना रहे हैं तो उनके लिए पूजा का Shubh muhurat 15 नवंबर की सुबह छः बजकर चवालीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। और इस दिन टीका लगाने का Shubh muhurat सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। इसके बाद राहु काल शुरू होगा। इस दिन राहु काल का समय दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। तो आप राहु काल के समय अपने भाई को टीका न लगाएं, इस बात का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, 14 तारीख और 15 तारीख दोनों दिन के मैंने टीके के Shubh muhurat बताए हैं, तो आप Shubh muhurat का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, बहनें भाई दूज के दिन अपने भाइयों को तिलक लगाती हैं। सबसे पहले बहनें भगवान गणेश की विधिवत पूजा करें, फिर इसके बाद तिलक की थाली तैयार करनी चाहिए, जिसमें रोली, अक्षत, सूखा नारियल, कलावा, दूब आदि रखें। इसके बाद बहनों को अपने भाई का रोली से और अक्षत से तिलक करना चाहिए। फिर नारियल पर तिलक कर कर अपने भाई को देना चाहिए। इसके बाद भाई की आरती उतारें और उनका मुंह मीठा कराएं। इसके बाद भाई को भी अपनी बहन को कुछ न कुछ उपहार देना चाहिए और बहन के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। इसके बाद बहनों को अपने भाई को प्रेम पूर्वक भोजन कराकर स्वयं भोजन ग्रहण करना चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।